दोस्तों ये कठल है इसकी बाहर की कवरिंग मैं काटूंगी ये सक्त कवरिंग काटने से पहले मैं अपने हातों में सरसो का तेल मल दूंगी ताकि कठल मैं मेरी पकड अच्छी बैठ सके देखिए इस कवरिंग को मैं चाकू से हटाती हूँ दीरे दीरे मैंने सारी इसकी मोटी जो खाल है उसे हटा दिया है और ये देखिए ये कठल की खाल है और अब मैं इसमें जो ये फाल्तू का जो अननेसेसरी पाट है ये देखिए बीच में से इसको भी निकाल दूंगी ये हमारी सबजी बिनाने में काम नहीं आता है और इस तरह से यह देखिया बाहर की जो फालतों की लेयर है उसे भी अठा देती हूँ बीज बीज में हाथों में तेल लगाते रहेंगे दीरे दीरे मैंने इस कठल के छोटे छोटे पीस कर लिये हैं अब मैं इस कठल के अंदर जो बीज होते हैं उसका जो सक्त परत होती है उसको हटाओंगी ये बीज की मैंने सक्त पाट को हटा दिया है चाकु से अगर हम इस सक्त पाट को नहीं अटाएंगे देखिये सक्त चिलके हैं अगर हम इन चिलकों को नहीं अटाएंगे तो ये हमारे गले में खाते समय चुपते हैं उसके बाद ही हम इन चोटे चोटे टुकडों को साप पानी से दो तिन बाहर धोकर इसकी सबजी बनाने की तैयारी करेंगे दोस्तों कठल काटना भी एक कला है कठल को हम सीधे काट कर इसकी सबजी नहीं बना सकते नहीं तो हमारी सबजी खराब हो जाएगी क्योंकि कठल के जो बीच का सक्त पाट होता है सक्त चिलका होता है वो खाते समय हमारे गले में चुपेंगे इसलिए हमें बहुत सातानी से कठल को काटना है